Hello and welcome to the studio members. आज हमने दो स्टॉक्स को ट्रेड किया, बर्जर पेंट एंड एस्कॉर्ट्स का। तो आज के वीडियो में हम लोग बर्जर पेंट को एनालाइज करेंगे, इसके ट्रेड्स को एनालिसिस करेंगे एंड जो दूसरा स्टॉक था हमारा एस्कॉर्ट का, सो एस्कॉर्ट को भी देखेंगे और इसको देखेंगे higher and lower time frames पर कौन कौन से एस्पेक्ट्स थे जिसके थ्रू हमने इसको ट्रेड किया था। सो इन शॉर्ट इन दोनों स्टॉक्स को समझने की कोशिश करेंगे। और <laughs> एस्कॉर्ट में आज ऑर्डर में कुछ प्रॉब्लम्स हुई थी, कैश एंड कैरी में मेरे ऑर्डर्स इसके अंदर एग्जीक्यूट एग्जीक्यूट हो गए थे। सो, अभी उसको देखेंगे। फिलहाल एक अच्छे लेवल से ये दोनों ही स्टॉक्स हमको मिले थे और बर्जर पेंट को हमने अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में ही शेयर कर दिया था, सेम लेवल मार्क करके, और उसी लेवल से हमने उसको ट्रेड भी किया है बाई साइड में। तो इन दोनों स्टॉक्स को भी हम देखेंगे। परफेक्ट। सो सबसे पहले ऑर्डर बुक हम लोग देख लेते हैं। ऑर्डर बुक में quantities and entry points, order book अपनी परफेक्ट, ये मेरी ऑर्डर बुक है। यहाँ पर कई सारे ऑर्डर्स आपको आज नज़र आएंगे, तीन और चार तीन सात लगभग ऑर्डर मेरे इसके अंदर लगे हुए हैं। थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, एक बार पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। सो परफेक्ट, टोटल क्वांटिटीज़ हमारी जो बर्जर पेंट्स के अंदर थी एक हज़ार तीन सौ पचास के आसपास की क्वांटिटीज़ थी और एस्कॉर्ट को हमने दो सौ पचास क्वांटिटीज़ के साथ ट्रेड किया था। तो डाउन साइड के ऑर्डर्स जो हम मार्क कर रहे हैं अभी ये वाले, ये मेरे बर्जर पेंट्स के ऑर्डर्स हैं और अप साइड के सारे ऑर्डर्स मेरे एस्कॉर्ट्स के अंदर के हैं। सो एस्कॉर्ट में एक बार हम चार या पाँच रुपये का प्रॉफिट लेकर के निकल गए थे और दोबारा फिर हमने इसके अंदर अपना ऑर्डर लगाया था। पोजीशन बुक ओपन करते हैं। टोटल जो प्रॉफिट आज का आप लोग देख पा रहे होंगे सिक्सटीन थाउजेंड प्लस का प्रॉफिट है, जिसमें से नाइन थाउजेंड के लगभग का प्रॉफिट बर्जर पेंट्स के अंदर का है एंड एस्कॉर्ट ने हमको आज सिक्स थाउजेंड के लगभग का प्रॉफिट दिया था। परफेक्ट, ठीक है। तो एक ठीक ठाक ट्रेड और एक डिसेंट सा प्रॉफिट हमने आज के दिन इसके अंदर ग्रैब किया अपना। एक छोटी सी क्लिप भी हमने रिकॉर्ड करके आपको अपने ग्रुप में शेयर की थी जब banknifty आज <laughs> एक पूरे कंफ्यूजिंग जोन में पड़ी हुई थी। सो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, जितना भी हो सकता है लाइव मार्केट में भी थोड़ा बहुत वहाँ पर हमारा सपोर्ट बना रहता है आप लोगों के साथ। ओके, सो charts पर चलते हैं और charts पर चल के आज के इन दोनों ही स्टॉक्स को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे कि कौन से एस्पेक्ट्स थे, क्या देख करके हमने बाई या फिर शॉर्ट किया और हायर टाइम फ्रेम पर क्या एनालिसिस हमारी उसके अंदर रही थी। Because charts को रीड करना ही सबसे ज़्यादा मस्ट है। एंट्री, स्टॉप लॉस, टारगेट्स, ये सब आप कहीं पर भी एंट्री ले लो, कहीं पर भी स्टॉप लॉस लगा दो, उससे काम नहीं चलता है। पूरी तरह से आपको स्टॉक्स को एनालाइज करना पड़ेगा। सो वन बाय वन इन दोनों स्टॉक्स को एनालाइज करते हैं हम लोग। बर्जर पेंट्स, सबसे पहले काम करते हैं कि बर्जर पेंट में जितनी भी रेंजेस हैं इन सभी रेंजेस को हम करते हैं डिलीट। चलते हैं सीधे हायर टाइम फ्रेम पर। हायर टाइम फ्रेम पर दो कैंडल्स मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। एक तो है मेरी टेंथ ऑफ दिसंबर की candle, tenth tenth of December का हाई, दूसरा twenty fifth of November, twenty six and twenty fifth of November. ये दो पॉइंट्स, ये दो कैंडल्स मेरे लिए इंपॉर्टेंट हैं। अभी जून में या फिर जून से पहले भी जितने भी मेथड्स या सिस्टम्स हम फॉलो करते थे, जिसको हम खुद भी ट्रेड करने के लिए या फिर आप लोगों के साथ हम जो शेयर करते थे, क्लासेस में भी जो पढ़ाया करते थे, अभी क्या धीरे धीरे उनको आगे चल करके और भी ज़्यादा एक्यूरेट करने की कोशिश की है और भी ज़्यादा परफेक्ट, जैसे डेट्स का हम ट्रेडिंग सेशन में किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, टाइम एंड प्राइजेस का किस तरह से हम यूज़ करेंगे अपना ट्रेड सेटअप यूज़ करने के लिए। कुछ नेचुरल सपोर्ट पॉइंट्स होते हैं, इन नेचुरल सपोर्ट पॉइंट्स, सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस पॉइंट्स का किस तरह से यूज़ किया जाएगा कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करने में। लाइक जैसे बर्जर पेंट ही है, अब बर्जर पेंट में ये ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर को ही क्यों मार्क किया या फिर टेंथ ऑफ दिसंबर को ही क्यों मार्क किया। लोअर टाइम फ्रेम्स पर जब आकर के यहाँ पर प्राइस को आप पढ़ोगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी। लाइक जैसे कि ये एक सपोर्ट है, सिर्फ इतना समझ लीजिए कि ये मेरे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट प्राइस है, 753.30 का इंपॉर्टेंट रेंज है एंड रेजिस्टेंस पॉइंट मेरा है 765। हायर टाइम फ्रेम पर भी जब आप यहाँ पर प्राइस को पढ़ोगे तो आपको क्या समझ में आएगा कि जो लोज है ना मेरे, ये देखिए ये अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, हाइज अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। अचानक से प्राइस आपका इस रेंज पर आ गया। ऑलरेडी मेरी 753 एक इंपॉर्टेंट रेंज है, तो अब हमको अपने प्राइस एक्शंस को देखना है इस रेंज पर। लोअर टाइम फ्रेम्स पर आप देखेंगे तो देखिए जितने भी प्राइस एक्शंस देखने हैं हमें इस रेंज पर ही देखने हैं, 753। अब यहाँ पर क्या हुआ है, जो हमने अपनी एंट्री ली है 753.25 का मेरा एंट्री पॉइंट था। अभी एंट्रीज के बाद में जो स्टॉप लॉसेस हमने इसके अंदर अपने लगाए थे, जस्ट हमने क्या किया था कि जो स्विंग्स थे ना मेरे, इन स्विंग्स को ही अपना स्टॉप लॉस बना लिया था। और ये मेरा स्टॉप लॉस सबसे सेफ स्टॉप लॉस था, बिकॉज यहाँ पर मुझको डे लो भी मिल गया था। अभी डे लोस के जितने भी स्टॉप लॉसेस होते हैं ना, वो सेफ स्टॉप लॉस ही होंगे। 751.35 40 40 के मेरे यहाँ पर स्टॉप लॉस थे आज के ट्रेडिंग सेशन। और टारगेट्स के लिए हमने क्या देखा है कि सात सौ सेवन सिक्स ज़ीरो ये रेंज मेरे लिए क्यों इंपॉर्टेंट थी। देखिए 760 को जब हम मार्क करेंगे, ये जो प्राइजेस बन रहे हैं ना, ये जो सपोर्ट्स बन रहे हैं मेरे, ये सपोर्ट्स इंपॉर्टेंट हो। हायर टाइम फ्रेम पर हमने देखा कि किस तरह से जो रेजिस्टेंस थे, रेजिस्टेंस की एक रेंज हमने मार्क की थी और उसी रेजिस्टेंस से हमारा 915 के नीचे ही प्राइस ने क्लोजिंग दी थी। डाउन साइड की तरफ आया, एक सपोर्ट पर फॉर्मेशन अपनी क्रिएट की इसने एंट्रीज की और यहाँ से प्राइस अप साइड की तरफ चला गया। अब प्राइस जब मेरा अप साइड की तरफ जा रहा है तो कुछ रेजिस्टेंस पॉइंट्स होंगे जहाँ पर हमें अपने टारगेट्स बुक करने होंगे। ये बनी मेरी टोटल एक रेंज। एक्सपेक्टेड रेजिस्टेंस पॉइंट्स थे कि जहां तक प्राइस मेरा आ सकता है, ये वाला पॉइंट हमें यहीं पर अपने टारगेट्स बुक करने थे। सो आप सिर्फ इतना समझ सकते हैं कि एक सपोर्ट से प्राइस को उठा करके एक रेजिस्टेंस तक हमने कोशिश की कि वहां पर हम अपने टारगेट्स को बुक करेंगे। इसमें बहुत सारे लाइव मार्केट में आपको चैलेंजेस देखने पड़ेंगे कि जैसे जब आपने एंट्री ली तो एंट्री लेने के बाद में प्राइस आपका नीचे तक आया है, यहाँ तक।
वापस देखिए प्राइस आपका अपसाइड की तरफ गया। टारगेट जो इसके अंदर मेरे थे और भी ज़्यादा हाई पर हम सोच रहे थे बुक करने के लिए, बट जिस रेंज पर इसने रिजेक्ट रिजेक्शन दिखाया था, फर्स्ट टाइम जिसने रिजेक्शन दिखाया था, हमने क्या किया, जस्ट उसी जगह पर अपने टारगेट्स को बुक कर लिया। वापस फिर और ज़्यादा हमने वेट नहीं किया। प्राइस जैसे ही अपसाइड की तरफ गया, हाई जो ये लगा था मेरा, आप 1135 का हाई देख सकते हैं, 1135 का हाई सेवन सिक्सटी, सेवन सिक्स जीरो पॉइंट फाइव जीरो, और ये जो हमारा प्रॉफिट बुकिंग का एरिया था ये भी seven six zero point five zero का ही था। ओके, तो डे लो के मेरे स्टॉप लॉसेस थे। हायर टाइम फ्रेम को एनालाइज करके हायर टाइम फ्रेम पर हमने अपने एंट्रीज के पॉइंट्स निकाले और अप साइड की तरफ अपने रेजिस्टेंस को टारगेट बनाया और वहीं पर अपने टारगेट्स को बुक किया। अभी बर्जर पेंट के बाद में दूसरा स्टॉक मेरे पास था एस्कॉट का। अभी एस्कॉट को ट्रीट करने के पीछे के क्या रीजंस थे, जैसे कि एस्कॉट <laughs> में भी आप देखोगे एनालिसिस वही रहेंगी आपकी, किसी भी स्टॉक को जब आप एनालाइज करोगे तो एनालिसिस सारी की सारी वही रहेंगी। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कौन कौन से आते हैं कि आप किस स्टॉक को किस प्राइस रेंज पर ट्रेड कर रहे हो, या वो स्टॉक आपका कब उसके इंपॉर्टेंट जोन पर आया। अभी किसी भी स्टॉक को उठा करके कहीं से भी तो ट्रेड नहीं कर देंगे, हमेशा हमें वेट करना होगा। अभी आप निफ्टी को या banknifty को ट्रेड करोगे तो वो तो एक ही एलिमेंट है, एक ही चार्ट है, वो हमेशा से तो अपने इंपॉर्टेंट रेंज पर नहीं रहेगा। अब जैसे मान लीजिए ये मेरा banknifty का चार्ट है, ऐसे तो एस्कॉट का है, जस्ट इमेजिन कि आपका banknifty का चार्ट है। अभी banknifty में आपको रोज़ रोज़ ट्रेड करना है या निफ्टी में भी आपको रोज़ ट्रेड करना है, तो वो रोज़ अपने इंपॉर्टेंट जोन पर नहीं आएगी। जैसे कि एस्कॉट है, इतने सारे स्टॉक्स हैं, अब स्टॉक्स में हम क्या करेंगे कि रेंजेस मार्क करके रख लेंगे। एस्कॉट को हम काफ़ी दिन से देख रहे हैं ट्रेड करने के लिए, इसलिए आज हमको हमारे सपोर्ट जोन पर मिला है। इसके सपोर्ट्स कौन कौन से, लाइक ये वाला, हमें यहाँ से इसको ट्रेड करना था, या फिर हम इसको इसके रेजिस्टेंस से ट्रेड करते, हम इन बिटवीन ट्रेड नहीं करेंगे। कहने का मतलब आपको हमेशा एक सही प्लेस का वेट करना होगा, एक सही रेंज का इंतज़ार करना होगा, जो कि जब आप ऑप्शन वगैरह ट्रेड करने जाओगे तो वहाँ पर आपको सही प्लेसेस नहीं मिलेंगे, और आपको ट्रेड भी करना है क्योंकि वो एक ही banknifty एक ही है, उसमें 10 banknifty नहीं है, लेकिन स्टॉक्स कई सारे हमारे, इसके अंदर बहुत सारे चांसेस होते हैं कि आपको कोई ना कोई स्टॉक आपको किसी ना किसी इंपॉर्टेंट पॉइंट पर मिल ही जाएगा, जिस वजह से क्या होगा कि आपके रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियोज बढ़ जाते हैं, विन रेट बढ़ जाएगा आपका। तो कोशिश कीजिए किसी भी दूसरे सेगमेंट को ट्रेड करने से पहले आप इक्विटीज़ में मास्टरी करिए, इक्विटीज़ में प्रॉफिटेबल हो जाइए, उसके बाद में किसी दूसरे सेगमेंट को ट्रेड करने जाइए, वरना लॉसेस के चांसेस बढ़ जाते हैं। ओके, अभी एस्कॉट में जैसे भी मैंने आपको बताया कि ये इसका एक सपोर्ट जोन है, इसका एक सपोर्ट एरिया है। क्यों सपोर्ट एरिया है? ये एक स्विंग हाई है हमारा। अभी स्विंग हाई को जब आप मार्क कर लोगे तो प्राइस में ये एक सपोर्ट पॉइंट है। प्राइस ने क्या किया था कि अपने इस सपोर्ट को डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया और उसके नीचे जो सेकंड सपोर्ट था वहां पर प्राइस आया। हमने क्या किया कि एस्कॉर्ट को उसी रेंज से पकड़ा, मतलब उसे एक सपोर्ट से पकड़ा। सपोर्ट पर आते ही इसने वॉल्यूम इंक्रीज कर दी।
ये जो वॉल्यूम इंक्रीज हुई है यही मेरा सिग्नल था कि प्राइस में यहाँ से मूवमेंट्स हो सकती हैं, जस्ट बिकॉज ऑफ कि मेरा प्री डिफाइंड एक लेवल भी है और उसी रेंज पर यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं, मतलब कि यहाँ पर बायर्स और सेलर्स का इंटरेस्ट बढ़ रहा है। आप इस वॉल्यूम को देखेंगे जो आज नौ बजकर पचपन मिनट पर आई, ये कितनी ज़्यादा वॉल्यूम थी, देख रहे हैं ये कितनी बड़ी वॉल्यूम थी। हमने क्या किया कि इस रेंज से उठा करके इस स्टॉक को ट्रेड किया, जस्ट थोड़ा सा मूव हमको कैच करना था, तो पूरा रिस्क हमने इसके अंदर नहीं लिया, सिर्फ 250 क्वांटिटीज़ के साथ हमने इसको ट्रेड किया था बाई साइड की तरफ। 1815 पर मेरी एंट्री थी, 1808.30 ये मेरा स्टॉप लॉस का एरिया था। और हमने जो अपने इसके अंदर टारगेट्स बुक किए थे वो 1836.90 की रेंजेस थी। ये रेजिस्टेंस पॉइंट्स थे, इनको कर देते हैं डिलीट। चलिए ये जो रेंज आप देख रहे हैं ग्रीन वाली कैंडल, जस्ट यहीं पर सारे टारगेट्स बुक कर लिए थे। मूवमेंट्स काफ़ी ठीक ठाक हो गया था। सो एक सिंपल सेटअप हमको एस्कॉर्ट के अंदर लगा था, जिसकी वजह से इसके अंदर हमने प्रॉफिट्स को बुक किया था अपना। इस रेंज को जब आप मार्क कर लोगे देखिए तो क्या आपको मिलेगा कि यही वो रेंज है, ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। प्राइस में देखिए क्या हुआ है कि इसी जोन से प्राइस आपका अप या फिर डाउन साइड होता है। जैसे कि ये देखिए यहीं से प्राइस आपका नीचे की दिशा में गिर गया था। ये क्या है, ये एक सपोर्ट लेवल है। इस मेथड को बहुत बार हम आपको समझा चुके हैं। ये एक सपोर्ट जोन है, इस सपोर्ट पर प्राइस आया, यहाँ से ये अप साइड की तरफ चला गया। और वैसे ही जैसे कि नीचे की दिशा में गिरा था आज के दिन, वैसे ही जैसे ये रेजिस्टेंस पॉइंट पर पहुंचा है फिर ये डाउन साइड की तरफ गिर गया। हमारा व्यू क्लियर होना चाहिए कि हमें करना क्या है स्टॉक के अंदर। हमारी कंफर्मेशन होनी चाहिए कि हमें स्टॉक्स को ट्रेड कैसे करना है। क्या आपके पास कोई मेथड है ट्रेड करने का, कोई कंफर्मेशंस के सिस्टम्स हैं आपके पास ट्रेड करने के? कहीं से भी स्टॉक को उठा लिया और किसी भी रेंज से उसको ट्रेड कर दिया। ग्रीन कैंडल बन रही बाई कर लो, रेड कैंडल बन रही शॉर्ट कर दो, हमेशा आप लॉस करोगे। ओके, ज़्यादा स्ट्रेस नहीं करते हैं बातों को, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके टाइम एक्सपेंड कीजिए charts को रीड करने में। जैसे रात को, कल रात में हम बैठे बैठे 1:30 पर शायद हमने आपको एप्पल का चार्ट शेयर किया था अपने टेलीग्राम ग्रुप में, आपने शायद उसको देखा होगा। 1:30 पर वो अपनी रेंज पर आया था और अभी देखिएगा जो रेंज हमने आपको ड्रॉ करके दी थी, आज जो मार्केट ओपन होगी वो रेंज एप्पल के charts के ऊपर किस तरह से इफेक्ट डालेगी। हमने वो लाइन मार्क कर दी तो उस लाइन का कुछ बहुत बड़ा इफेक्ट नहीं पड़ जाएगा, वो एक प्राइस रेंज है। देखिए कि प्राइस उस रेंज पर करता क्या है। आज की मार्केट की ओपनिंग देखिएगा एप्पल की और उस रेंज से प्राइस को एनालाइज करने की कोशिश कीजिएगा आप लोग। ओके, सो थैंक यू, और आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। एंड मार्केट ने एक ठीक ठाक प्रॉफिट और एक डिसेंट सा प्रॉफिट हमको आज के दिन दिखाया था। सो 16,000 प्लस के आसपास में अब मेरा प्रॉफिट है। सो एक वीकेंड का ये प्रॉफिट मेरा इतना ही है। So thank you, good bye and happy weekend, we will meet again.